असराम लेकम, आज आपको फ्राइड चिकन बनाना सिखा रहे हैं, जिसके लिए 1 किलो स्किन के साथ चिकन लेक पीस लिए हैं, इसमें थाए और लेक दोनों हैं, इनके हमने डीप कट लगा लिए हैं, एक कप दूद, डेट चाय का चमच नमक, एक चाय का चमच काली मिश्का पाउडर, और दो खाने के चमच लेमन जूस, सब चीजे चिकन में डाल कर मिक्स कर लेंगे, नमक, काली मिश्का पाउडर, लेमन जूस, और दूद डाल कर इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, चीकन में सब चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है, अब इसको कवर करके 4-5 गेंटे या फूरी रात मेरिनेट करके रख देंगे, चीकन पर ड्राइ कोटिंग के लिए मैदा लिया है, दो कप, कॉन फलार, आदा कप, नमक, एक खाने का चमच, या अपने टेस्के हिसाब से डाल लें, काली मिश्का पाउडर, एक चाय का चमच, लैसन का पाउडर, एक चाय का चमच, और अद्रक का पाउडर, एक चाय का च प्रिमिर्ज और नमक डाल कर मिक्स कर लेंगे ड्राइ मिक्स तयार है मैरिनेड की हुई चिकन और एक बॉल में हमने ठंडा पानी ले लिया है सबसे पहले हम चिकन का एक पीस लेंगे इसको मैदे में अच्छी तरह से कोट करेंगे अब इसको दो से तीन सेकेंड के लिए ठंडे पानी में डाल देंगे अब इसको निकाल लेंगे और दोबारह इसको ड्राइ मिक्स तरह में डाल कर अच्छी तरह से कोट कर लेंगे सारे चिकन के पीसिस को इससी तरह करके ओल में फ्राइ कर लेंगे चिकन को फ्राई करने के लिए ओईल को गरम कर लिया है अब इसमें चिकन डाल कर फ्राई कर लेंगे 15 मिन तक चिकन को मीडियम फ्लेम पार फ्राई कर लेंगे चिकन फ्राई हो गई है अब इसको निकाल लेंगे फ्राईड चिकन तयार है आप इसको जुरू ट्राई कीजिएगा और बताएगा आपकी फ्राईड चिकन कैसी बनी अगर आपको रैस्पी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना बुलें अलाहाफेज खरी बने च्जो जप्राईब करता है अलाहाफेजा कास्पा करना ना बुला मौवटjal। पा המשवटल झाल झाल